अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी शादियों वाले बफेलो मीट कोरमे की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं एक किलोग्राम की क्वांटिटी में। परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ बनाएंगे, एकदम देग स्टाइल, जैसी देग में खुशबू आती है ना वैसी ही इसमें खुशबू आने वाली है। बहुत टेस्टी बनेगा, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाया। एक किलोग्राम यहाँ पर हमने ले लिया है बफेलो मीट, अच्छे से इसको क्लीन कर लेना है। अब यहाँ पर लेना है हमें एक पॉट, जिस बर्तन में आप बनाना चाहते हैं उसमें ऐड कर दीजिए ऑयल। तो यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम ऑयल ऐड कर दिया है, यानी एक कप ऑयल ऐड कर लें। ऑयल को गर्म कर लें। यहाँ पर हमने लिए ढाई सौ ग्राम प्याज, यानी दो सौ पचास ग्राम, जिसको हमने बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर लिए। अब प्याजों को कर लेना है हमें यहाँ पर गोल्डन फ्राई। तो देखिए इस तरह से जब गोल्डन प्याज आ जाए ना बादामी से कलर पर, तभी आप निकाल लीजिएगा, क्योंकि बाद में अपनी हीट में पकती हैं निकलने के बाद तो ये डार्क कलर ले लेती हैं, जिससे कि जो सालन का टेस्ट है ना वो ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर हमने प्याज़ों को निकाल लिया, ठंडा होने के लिए रख दिया। सेम ऑयल में टू टेबल स्पून हमने यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है। इसको हमें भून लेना है एक मिनट के लिए। तो फ्लेम को हाई कर लीजिए, अच्छे से इसको भून लीजिए। अब इसमें ऐड करना है हमें गोश्त। तो यहाँ पर सारा गोश्त ऐड कर देंगे। और आज की मेरी ये रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए। अब देखिए हमें यहाँ पर गोश्त को भून लेना है पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर। और पाँच मिनट भूनने के बाद इसमें कुछ साबुत मसाले जाएंगे। तो यहाँ पर हमने दो तेज़पत्ते ऐड करने हैं, दो बड़ी इलायची यानी काली इलायची और चार से पाँच लौंग, हाफ टी स्पून काली मिर्च ऐड कर देंगे। अब अच्छे से इसको हमें मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद कुछ पाउडर मसाले डालेंगे, तो वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है वन एंड हाफ टी स्पून नमक, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और थ्री टेबल स्पून धनिया पाउडर। तो ये ऐड कर देंगे। अच्छे से इसको हमें भूनना है मसाले डालकर। तो देखिए बहुत अच्छे से इसको भून लीजिएगा मसाले डालकर इस तरह से। और जब इस तरह से देखिए भून जाएं, दो से तीन मिनट लगेंगे मसाले डालकर भूनने के लिए। तब इसमें हमें ऐड करना है दही। तो यहाँ पर मैंने एक कप दही लिया है, तो ये ऐड कर देंगे। क्वांटिटी में नापेंगे तो 200 ग्राम दही होगा। तो यहाँ पर दही ऐड कर देंगे। फ्रेश दही लीजिएगा, एकदम खट्टा मत लीजिएगा। अब अच्छे से इसको हमें मिक्स कर लेना है और भूनना है। तो फ्लेम को हाई कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए और बहुत अच्छे से इस तरह से भून लीजिए ऑयल सेपरेट होने तक। ये देखिए हमने एकदम अच्छे तरीके से भून लिया है और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है अभी से इसमें। अभी तो फुल बना भी नहीं है, तो जब आप बनाएंगे तब आपको खुद पता लग ही जाएगा। तो देखिए यहाँ पर गोश्त अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे पानी गलने के लिए, क्योंकि हम खुले पॉट में बना रहे हैं। तो यहाँ पर मैं चार गिलास भरकर पानी ऐड करूँगी, क्योंकि बफेलो है तो गोश्त को गलने में टाइम लगता है। अगर आप प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो सिर्फ एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड करिएगा और प्रेशर कुकर में तो जल्दी गल ही जाएगा। अब इसको कवर कर कर एक उबाल हाई फ्लेम पर लेंगे, बाकी का फ्लेम को लो कर देंगे और यहाँ पर एक घंटे के लिए छोड़ देंगे पकने के लिए। तब तक यहाँ पर हम मसाला तैयार कर लेते हैं इसका खुशबू वाला। तो यहाँ पर हमने एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा लिया है, चार हरी इलायची, एक फुल जावित्री का, वन फोर्थ जायफल, जायफल का छोटा सा टुकड़ा लेना है। अब इसका हमें फाइन पाउडर बना लेना है इस तरह से देखिए।
ये हमारा देग स्टाइल मसाला है, ऐसे देग में खुशबू आती है ना, ऐसा मसाला डाला जाता है उसमें बनाकर खुशबू वाला, जो वो एकदम देगी खुशबू छोड़ता है। तो देखिए यहाँ पर अब गोश्त को चेक कर लेते हैं, एक घंटा हो चुका है पकते हुए, लो फ्लेम पर मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हमने गोश्त को चेक कर लिया था, देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा पानी रह जाए ना तभी इसमें हमने प्याज ऐड करने हैं, बिल्कुल भुनने के बाद नहीं ऐड करने, जब थोड़ा थोड़ा सा पानी रह जाए तब प्याज ऐड करने हैं। तो हाथों से क्रश कर लेंगे प्याजों को, प्याज ठंडे हो चुके हैं, ये देखिए इस तरह से क्रश कर कर डालेंगे, एकदम दानेदार देगी कोरमा बनकर तैयार होगा। तो देखिए अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और अभी हमने फ्लेम को लो ही रखा है, लो फ्लेम पर ही अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे, मिक्स करने के बाद हमने जो खुशबू वाला देगी मसाला बनाया है ना वो सारा ऐड कर देंगे, इसको भी डालकर मिक्स करना है। और अब इसमें ऐड करना है हमें केवड़ा वाटर, तो यहाँ पर मैं वन टेबल स्पून केवड़ा वाटर ऐड कर दूँगी। ये बड़ी डाबर की जो बॉटल होती है ना बड़ी वाली, वो कम स्ट्रॉन्ग होता है, कम तेज़ होता है, तो यहाँ पर मैंने वन टेबल स्पून ऐड किया। अगर आप छोटी बॉटल वाला ले रहे हैं तो सिर्फ हाफ टी स्पून ही ऐड कीजिएगा, वरना कोरमा कड़वा हो जाएगा अगर ज़्यादा डाल देंगे। अब इसको कवर कर देंगे और 10 मिनट लो फ्लेम पर पकने के लिए हमने छोड़ देना है। और 10 मिनट बाद यहाँ पर खोल कर देखा है, ये हमारा कोरमा एकदम डन हो चुका है। तो चलिए अब सर्व कर लेते हैं। ये देखिए एकदम दानेदार सा ये कोरमा बना है, आप देख ही सकते हैं। अगर आप इसमें ग्रेवी चाहते हैं तो थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कीजिएगा, या फिर गर्म पानी नहीं भी करना चाहें तो थोड़ा सा दूध ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं आपको तोड़कर दिखाऊंगी। इसको सर्व करेंगे हम तंदूरी रोटी के साथ। ये देखिए तंदूरी रोटी की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं तोड़कर भी दिखाना चाहूँगी, देखिए बहुत अच्छे से कुक हुआ है, एकदम गल चुका है। क्योंकि खुले बर्तन में जब बनाते हैं ना तो उसका अलग ही टेस्ट आता है, प्रेशर कुकर में ऐसा नहीं आता। जैसे कि हम खुले बर्तन में इसको बनाते हैं तो उसका एकदम कुछ अलग ही टेस्ट होता है। आपने दावतों में देखा होगा, प्रेशर कुकर में तो बनाया नहीं जाता, सिर्फ कड़ाह में, देग में, उसमें ही बनता है। अब देखिए गोश्त हमारा यहाँ पर रेडी हो चुका था। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।